हेलो Student, बोर्ड एग्जाम को बेहतर बनाने हेतु हमने आपके कोर्स समय से प्रारंभ कर दिए हैं। यदि अभी तक आपने Applied Mathematics 3rd के ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से जाकर जुड़ जाएं ताकि परीक्षा से पहले हम आपकी तैयारी विशेष तरह से करा सकें। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study power point की एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं polytechnic 3rd semester math, जिसका नाम है applied mathematics 3rd, class 7 है, यानी सातवीं वीडियो पार्ट बनाई जा रही है, सातवां क्लास चल रहा है, प्रश्नावली 1.1 है और टॉपिक हमारा चल रहा था आव्यूह। इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ कॉपी पर, काफ़ी लोग कहे थे कॉपी बनाओ, हाँ तो मेरे को भी थोड़ी आसानी होती है, लेकिन मैं ब्लैक बोर्ड पर थोड़ी प्रैक्टिस करता हूँ इसलिए उस पर मैं बनाता हूँ, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में पूरे बारे में इसी के बारे में देने वाला हूं और मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन इस वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि भाई मेरे पास समय बहुत कम है, क्योंकि मेरे यहाँ जो सर्वर आते हैं मतलब डाटा चलते हैं वो बिल्कुल चले गए हैं भाई, बिल्कुल नहीं आते हैं। लेकिन मुझे यहाँ से घर से लगभग 1-2 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है आपकी ये वीडियो अपलोड करने, तो मुझे मेरा काफ़ी टाइम नष्ट हो जाता है इसी के चक्कर में, ठीक है ना। तो इसलिए भाई बता दूँ वीडियो एंड तक देखते रहिए और मैं इस वीडियो में काफ़ी क्वेश्चन करने वाला हूँ। और बता दूँ नए हो तो यार सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक तो बनता है यार। इस वीडियो को मैं एम रखता हूँ 100 लाइक, जी हाँ मजाक नहीं कर रहा हूँ, पूरा 100 लाइक चाहता हूँ। जी हाँ 100 लाइक दोस्त आप देते हैं ना, आपकी नेक्स्ट पार्ट मैं ला दूंगा। अब देखिए मैं कोशिश करूंगा कि 100 लाइक पर ही भाई हो जाए, क्योंकि भाई इस पर लाइक्स और शेयर आएंगे ना तभी इसका नेक्स्ट पार्ट आ पाएगा, नहीं तो भाई थर्ड सेमेस्टर वाले भाई अपना समझ जाएं, ठीक है ना। तो 100 लाइक का एम है, 100 लाइक कर देंगे आप, मुझे पता है, और नेक्स्ट डे की वीडियो अपलोड कर लेंगे। तो बिना किसी देरी के लाइक और शेयर कर दीजिए, और सब्सक्राइब नए हो तो यार सब्सक्राइब मार लेना, और Whatsapp Group से नहीं जुड़े तो डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक रखी है, इसका पूरा वीडियो देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक है। और बता दूं कि इस बुक जो आपकी पढ़ाई जा रही है जिससे, उसका बुक का नाम है सार्थक और प्रकाशन है जयप्रकाश नाथ पब्लिकेशन, ठीक है ना। तो शुरुआत करूंगा, पिछले वीडियो में लगभग हमने 7 या 8 क्वेश्चन बताए थे और इस वीडियो में हम 9 नंबर क्वेश्चन बताएंगे। जी हाँ 9 नंबर क्वेश्चन बताएंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन को जो बहुत लोग नहीं समझ पाते, इसलिए आपको समझना बहुत जरूरी है। तो देखिए दिया क्या है, एक ए बराबर दिया करके है, एक आप भी दिया गया है ए बराबर करके, क्या दिया गया है 0 1 2 1 2 3 2 3 4, ये दिया गया है ए बराबर, और दिया गया है बी बराबर करके दिया गया है, बी बराबर क्या करके दिया गया है 1 माइनस टू माइनस वन जीरो दो माइनस वन, ये दिया गया भाई, आप भी दिया गया है दो ठो। कह रहे हैं ए बी का मान ज्ञात कीजिए, फाइंड हमें करना है A B is equal to कितना होगा और B A is equal to B A is equal to not possible, not possible because वाई। यानी कहने का मतलब भाई ये कह रहे हैं कि हमें दो मैट्रिक्स दिए यानी गिवन टू मैट्रिक्स। मैं थोड़ा इंग्लिश में बात करना चाहूँगा क्योंकि भाई काफ़ी लोग कह रहे थे कि थोड़ा इंग्लिश में बताया करें, तो मैं कोशिश करूँगा भाई मेरी इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं है लेकिन बोलने की कोशिश करूँगा, ठीक है ना। तो ए बी करके दो आप भी यानी टू मैट्रिक्स दिए गए हैं, ये कह रहे हैं कि प्रूफ दैट मतलब find value of A cross B या ए डॉट बी करके, माने ए बी का मल्टीप्लीकेशन, ठीक है ना। और B is equal to not possible, संभव नहीं है, और नहीं है तो क्यों, हमें इसका रीजन बताइए। तो बेसिकली मैं यही कर, बताने वाला हूं आपको इसमें। तो सबसे पहले मैं ए बी को ज्ञात करता हूं, होमवर्क भी मिलेगा वीडियो में, तो देखते रहिएगा। और होमवर्क से घबराना नहीं है, कुछ लोग घबरा जाते हैं भाई, कमेंट करने लगते हैं होमवर्क ज़्यादा हो रहा है, तो भाई होमवर्क से आपकी प्रैक्टिस होगी तभी तो आपकी बुक सॉल्व हो पाएगी भाई जल्दी जल्दी। तो ए बी देखिए सबसे पहले देखते हैं, तो ए बी जो हमारा होगा बेसिकली मैं ए बी को रख लेता हूँ, देखिएगा zero one two one two three two three four, ये हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा इससे, देखिएगा one minus two minus one zero दो माइनस वन, तो बेसिकली ये हो जाएगा। इतने का मल्टीप्लाई करना है। और एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ मैं बताना चाहूँगा क्या ध्यान रखना है। देखिए तीन बाई तीन क्रम का है, कितने का है, तीन बाई दो क्रम का है, ठीक है ना। अब देखना भाई यहाँ पे जो पंक्तियों की संख्या है, पंक्तियों और स्तंभों को काउंट करेंगे। देखिए भाई इसमें पंक्ति कितनी है, तीन है, स्तंभ भी तीन है। इसमें पंक्ति कितनी है, तीन है, लेकिन स्तंभ दो है। तो देखिए इसमें बी ए संभव हो जाएगा। कैसे, देखिए इसमें तीन है, इसका एलिमेंट इससे गुणा करेंगे, फिर जोड़ेंगे इसके साथ करेंगे और इसके कर देंगे तो हो जाएगा। लेकिन जब दूसरा कर देंगे तो इस तरह से पंक्ति और इसके स्तंभ से मैच नहीं हो पाएंगे, इसके कारण से हमारा बी ए नॉट पॉसिबल हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर यही ट्रिक होती है कि इसकी जो पंक्तियां हैं, ठीक है, इसकी जो हमारे ये स्तंभ हैं, ये पंक्तियां, ये स्तंभ हैं, ये स्तंभ इन पंक्तियों से बराबर होने चाहिए इस तरह से, तभी आपका पॉसिबल हो पाते हैं, ठीक है ना। तो चलिएगा मैं यहाँ पर कर देता हूं आपका ए बी, ए बी यहाँ पे पॉसिबल है तो कर देता हूँ। तो करना क्या है, जीरो का मल्टीप्लाई वन में तो आपका बेसिकली क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। वन का इसमें करेंगे तो माइनस वन हो जाएगा और इसमें करेंगे तो प्लस फोर हो जाएगा। फिर इसी तरीके से इसको उठाएंगे, इसके साथ करेंगे तो वन का वन में करेंगे तो वन हो जाएगा, माइनस टू हो जाएंगे, फिर तीन का करेंगे तो प्लस सिक्स हो जाएंगे, फिर इसका जब करेंगे टू में इसका तो टू हो जाएंगे, फिर तीन में करेंगे तो माइनस थ्री और चार दूना आपका फोर, टू फोर आ एट हो जाएगा। इतना बेसिकली हो गया। फिर अब एक बार और होगा, इसके बाद नहीं हो पाएगा। देखिएगा कैसे इसका करेंगे इसके साथ, ठीक है ना, क्योंकि इसमें दो ही दो ही स्तंभ है दूसरे वाले में, बी वाले के पास, तो जीरो में दो का करेंगे तो हमारा जीरो ही आएगा, एक का जीरो में करेंगे तो फिर भी जीरो आएगा, इसके करेंगे तो माइनस टू आएगा। फिर इसका देखिए करते हैं, एक का इसमें करेंगे तो माइनस टू, फिर इसके बाद दो का जीरो, दो का देखिए यहाँ जब जीरो में करेंगे तो क्या होगा, प्लस जीरो या माइनस जीरो करके लिख लीजिए, इसमें करेंगे तो माइनस थ्री आ जाएगा। फिर इसको देखिए जब करेंगे दो का इसमें तो माइनस फोर हो जाएगा, और यहाँ पे तीन का जीरो करेंगे तो प्लस जीरो हो जाएगा, और चार का इसमें करेंगे तो माइनस चार हो जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके का आपका हो जाता है। तो बस आपको क्या करना है यहाँ पर, यहाँ पे आपको क्या करना है मैं बता देता हूँ।
यहाँ पे बेसिकली इतने हो गए ना, बस अब ऐड कर दीजिए। तो देखिएगा मैं ऐड कर लेता हूँ कितना, चार में से एक जाएगा तो बेसिकली यहाँ तीन बचेंगे, छः छः में दो हज़ार चार, लेकिन एक यहाँ पर है तो आपका पाँच हो जाएगा। और यहाँ देखिए तीन, तीन में से देखिए आठ दो हज़ार पाँच और पाँच और दो मिलकर कितने हो जाएंगे, सेवन हो जाएंगे। फिर यहाँ से आपका बेसिकली माइनस टू मिलेगा, यहाँ से माइनस फाइव मिलेंगे, यहाँ से माइनस एट मिलेंगे और आपका जो आंसर है वो यहीं पर यही हो जाता है। अब आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आइए हम बी ए भी लगे हाथ देख लेते हैं। बी ए हालांकि होगा तो नहीं, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे नॉट पॉसिबल है। तो सबसे पहले हमें बी लिखना पड़ेगा, तो one minus two minus one zero two minus one, इस तरह बी हो गया। अब ए को भी हम लिख लेते हैं। ए हमारा क्या था, zero one two one two three two three four, यही बेसिकली था। अब देखिए किस क्रम का हमें दिख रहा है, ये हमारा कितने हैं, तीन बाई दो क्रम का है, और इसमें क्या था, इसमें हमारा तीन बाई तीन क्रम का है। तो देख सकते हैं ये जो हमारा ए स्तंभ है, ये क्या है, स्तंभ, ये पंक्ति है, ये स्तंभ है। तो ये जो स्तंभ है ना, तो देख सकते हैं एक स्तंभ इन पंक्तियों की संख्या बराबर नहीं है, इसके कारण से A B is equal to not possible, possible हो जाएगा ए बी इज इक्वल. तो अभी तक आपने क्वेश्चन नंबर नाइन देख लिया, इस तरह से पॉसिबल था और नहीं था उसको समझा आपने। चलिए मैं क्वेश्चन नंबर चलता हूँ क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ, क्योंकि ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तरीके से देखने में लगता है, मतलब इंपॉर्टेंट नहीं करने का मतलब प्रैक्टिस के तौर पर है। तो यहाँ ए की वैल्यू कुछ दी गई है, ए इज इक्वल टू दिया गया है one one minus one two minus तीन और फोर, थ्री माइनस टू और third. A A is equal to दिया गया है और बी इज इक्वल टू दिया गया है, एक और चीज़ दी गई है minus one minus two minus one six twelve six five ten five. ये बेसिकली हमें A B is equal to दिया गया है। तो कह रहा है दिखाइए कि, यानी प्रूफ दैट, दिखाइए कि यानी प्रूफ दैट, प्रूफ दैट क्या कह रहा है, proof that A B is equal to zero, A B का मल्टीप्लिकेशन कीजिए और हमें जीरो आ जाए, यानी given two matrix, given two matrix and proof that A B, A cross B multiplication is equal to zero, but A B यहाँ कह रहा है but A not equal to zero and B not equal to zero है। तो भाई कैसे होगा इसके बारे में हम समझते हैं, ठीक है ना। थोड़ा इंग्लिश में भी बातें कर रहा हूँ, कोशिश करूंगा इंग्लिश आपको थोड़ी सी समझ में आए, क्योंकि इंग्लिश आगे काफ़ी ज़रूरत है। तो देखिए बेसिकली हम ए बी निकालेंगे, तो चलिएगा आपको ए बी निकालना तो आता ही है, निकाल लेते हैं वन वन और यहाँ पे minus one, two minus three और यहाँ पे फोर हो जाएंगे, और यहाँ पे थ्री माइनस टू और यहाँ पे थर्ड हो जाएंगे। इस तरह से ए हो गया। बी का मान हम रख लेते हैं माइनस वन माइनस टू और माइनस वन, सिक्स ट्वेल्व और सिक्स, फाइव टेन और फाइव। इस तरीके से बेसिकली हमारे इतने चीज़ें हो जाएंगी जो कि बेसिकली हमको दिया गया था। अब बस करना क्या है, मल्टीप्लिकेशन करना है। तो चलिए लपट जाते हैं, कौन सी देरी करने की कोई ज़रूरत नहीं। तो चलिएगा, पहली पंक्ति को पहले स्तंभ के साथ एक का एक के साथ करेंगे तो माइनस वन, इसके साथ करेंगे तो प्लस सिक्स और इसके साथ करेंगे तो माइनस फाइव हो जाएगा, यही आपका आएगा। दूसरा करते हैं, इसको उठाएंगे, इसके स्तंभ के साथ करेंगे, दो में इसका करेंगे तो माइनस टू हो जाएगा, तीन में इसका करेंगे तो माइनस अठारह हो जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं अठारह हो जाएगा, पाँच चौक कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। देखिए जो चिन्ह आते हैं ना इसके अकॉर्डिंग आते हैं, ये नहीं कि हमेशा प्लस ही चलेगा, अगर प्लस में आता है प्लस में, माइनस में आता है तो माइनस में लिखेंगे। फिर इस पंक्ति को उठाएंगे इस स्तंभ के साथ, तीन एक का तीन जो कि होगा आपका माइनस तीन, फिर छः दूना बारह माइनस बारह, पाँच तीन पंद्रह प्लस पंद्रह हो जाएंगे। तो देखा इस तरह से अभी हो गया हमने। फिर इसके साथ इसकी मल्टी, इसको उठाएंगे, इस पंक्ति को उठाएंगे और इस स्तंभ के साथ करेंगे। देखिएगा एक का इसमें करेंगे तो आपका माइनस दो माइनस दो, फिर इसमें करेंगे तो प्लस बारह माइनस दस हो जाएगा, फिर इसके साथ करेंगे तो आपका माइनस चार हो जाएगा, बारह तिहाई छत्तीस हो जाएगा, माइनस छत्तीस हो जाएगा और प्लस हो जाएगा आपका चालीस हो जाएगा। फिर इसके साथ करेंगे तीन दूना छः माइनस छः हो जाएगा, बारह दूना चौबीस माइनस चौबीस हो जाएंगे और दस तिहाई तीस आपका प्लस थर्टी हो जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं, इसके साथ और इसको करते हैं, एक का एक के साथ करेंगे तो आपका माइनस एक आएगा, फिर इसके साथ करेंगे तो प्लस सिक्स आएगा, फिर माइनस फाइव आ जाएंगे। दूसरे स्टेप में इसका इसके साथ करेंगे तो दो एक का दो आपका माइनस दो आ जाएगा, छत्तीस का अट्ठारह माइनस अट्ठारह आ जाएंगे, प्लस बीस आ जाएगा। फिर इसके बाद इसका जब करते हैं तो तीन का तीन आपका बेसिकली क्या होगा, माइनस तीन आ जाएगा, यहाँ पर करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस बारह हो जाएगा और इसके साथ करेंगे तो प्लस पंद्रह हो जाएगा। बस आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं, इस तरीके से सब लोग आसानी से सीखते हुए चलेंगे। तो अब यहाँ पर देखिए क्या होगा, बस क्या करना है, इसकी एडिंग तो ही करनी है और हमें रिजल्ट में पता है जीरो मिलेगा। देखिए छः है और इसको जोड़ेंगे तो हमारा जीरो आ जाएगा, बीस प्लस में है, बीस यहाँ माइनस में हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, पंद्रह प्लस में पंद्रह माइनस यहाँ जीरो हो जाएगा, इस यहाँ पर भी जीरो हो जाएगा। फिर इस तरह से बारह और प्लस माइनस बारह जीरो हो जाएंगे, चालीस चालीस देख सकते हैं जीरो हो जाएंगे प्लस माइनस में, ये भी देखिए चौबीस छत्तीस और तीस जीरो हो जाएंगे। फिर इसी तरीके से ये भी जीरो होगा, यानी सब जीरो हो गए हैं। आप जोड़ के देख सकते हैं सब जीरो हो गए हैं, यानी प्रूव्ड हो जाता है। तो हम लिख देंगे प्रूव्ड हो जाएगा। बस यही तो करना था, ज़्यादा इसमें कुछ करने की गाइस ज़रूरत ही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर टेन आपने देख लिया, क्योंकि ए भी नहीं जीरो है तो हमने प्रूफ कर दिया भाई। अब मैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट बढ़ूंगा, जो कि क्वेश्चन नंबर है इलेवन नंबर की तरफ, क्वेश्चन की तरफ। जी हाँ बिल्कुल सही आपने सुना, इलेवन नंबर की क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे हम। और इलेवन नंबर क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन दिख रहा है हमको। वो क्या दिया गया है, एक आव्यूह दिया गया है, A is equal to given matrices A is equal to three four five two three four and and दिया है given second matrix one third five six seven eight, given two matrix इतना, then then find value, Then find value, find value आपको किसकी करनी है, A square plus B square is equal to कितना आएगा। साथ में और भी कहा, ये तो पहले स्टेप में बोल दिया, दूसरे स्टेप में बोल दिया है कि find value A B and B A is equal to कितना, यानी हमें इसमें कई सवाल देखने को मिलती है। हमें ए स्क्वायर बी स्क्वायर निकालना होगा, फिर ए बी के साथ मल्टीप्लाई करने होगा, इन सब की वैल्यू निकालने हैं, यानी इसके हमें कितने आंसर मिलेंगे, एक आंसर यहाँ, दो आंसर यहाँ, तीन आंसर, लेकिन यहाँ काम बहुत ज़्यादा करने हैं। तो मैं एक इस एक आपको बताऊंगा और ए वाला जो पार्ट है होमवर्क रहेगा, ए बी की वैल्यू यहाँ से लिख लीजिए और ए बी का मान आप निकाल के हमें व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं। तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर हम आपको निकालना सिखा देते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, हम देखिए ए स्क्वायर है ना, मैं इसको इस पेज पर नहीं लिखकर मैं नेक्स्ट पेज पर इसको लिखता हूं, ताकि अभी जब हम लोग करेंगे इसको सवाल को ना हल तो हमें देखने में काफ़ी आसानी हो, ठीक है ना। तो देखिएगा बेसिकली हमने क्या कहा था, हमने ए स्क्वायर कहा निकालने को, तो हम भैया ए स्क्वायर को लिख क्या सकते हैं, ए स्क्वायर लिख सकते हैं, ए स्क्वायर को हम लिख सकते हैं ए गुणे ए लिख सकते हैं बिल्कुल कि नहीं, जी हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं। तो ए की वैल्यू जो रखी है उसको रख लीजिए, तो ए की वैल्यू क्या दिया था, थ्री फोर और फाइव दिया गया था, टू थ्री और फोर दिया गया था ए की वैल्यू। फिर दूसरे ए की वैल्यू क्या है, थ्री फोर फाइव दिया गया था, टू थ्री फोर दिया गया था। बेसिकली यही था आपका मल्टीप्लिकेशन करना है। तो चलिए कर लेते हैं, चलिए इसको हम कर लेते हैं। और हाँ गाइस थोड़ा सा ध्यान आपको देने की ज़रूरत है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। कैसे, आइए दिखाते हैं हम आपको, आइए हम आपको दिखाते हैं कितने बाई का है, दो बाई तीन क्रम का है, ये कितने का है, दो बाई तीन क्रम का है। तो देखिएगा हमने क्या कहा था, इसकी पंक्ति इसके स्तंभ के बराबर होनी चाहिए। अब भैया इसकी पंक्ति कितनी है, पंक्ति कितनी है इसकी, दो पंक्ति है, स्तंभ कितने हैं, तीन है, या तो कह लीजिए कह लीजिए इसके स्तंभ कितने हैं, इसके स्तंभ तीन है, लेकिन पंक्तियां कितनी है, दो है। इसलिए इसलिए हमारा जो है A square plus B square is equal to not possible, possible. तो ध्यान दीजिएगा इसका। इसी तरीके से जो हमने आपको होमवर्क दिया ना, इसीलिए मैं आपको होमवर्क दिया हूं ताकि आपके दिमाग में कुछ हलचल मचे। हलचल कहने का मतलब क्या है, हलचल यहाँ कहने का मतलब क्या है गाइस, यहाँ पर कहने का मतलब ए बी एंड जो बी ए है ना वो तो सॉल्व ही नहीं होंगे, तो आप करेंगे तो इसके आपने दिमाग में पता चलेगा। कुछ लोग होंगे भाई ज़बरदस्ती कर देंगे, तो इसका ध्यान रखना है आपको, ठीक है ना। तो इस तरह से ये पॉसिबल नहीं है भाई, आप समझ सकते हैं, मैंने कहा था ना इस तरह बराबर होने चाहिए। देख सकते हैं इसका मल्टीप्लाई तो कर देंगे दो का, तीन के तीन के साथ, चार का दो के साथ, लेकिन पाँच का किधर करेंगे, तो ये आपको दिक्कतें पड़ जाएंगी, तो इसलिए पॉसिबल नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपका इलेवंथ, लेकिन आपको बचाने के लिए दिया था, कुछ लोग उसे में ज़बरदस्ती कर देते हैं, तो भाई ये सब देखना पड़ता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। ट्वेल्व भी काफ़ी इंपॉर्टेंट और एक तरीके का अच्छा क्वेश्चन है। Given matrices A is equal to, given matrices A is equal to one third two, given matrix third, फिर उसके B is equal to matrices दिया है, बेसिकली हमारा वन टू थर्ड दिया गया है, यानी गिवन टू मैट्रिसेस एंड हमें क्या करना है और बोलना है प्रूफ दैट, यानी सिद्ध कीजिए, प्रूफ दैट प्रूफ दैट क्या करना है, ए बी जो है, ए बी का होल डैश यानी परिवर्त आव्यूह ट्रांसपोर्ट Matrices, फिर कह रहा है बी ए का ट्रांसपोर्ट कीजिए, फिर कीजिए हमें ए का ट्रांसपोर्ट कीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो देखिए कि हम दोनों बराबर हैं कि नहीं। तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, चलिए हम आपको इसको करके दिखाते हैं। तो देखिए क्या है, सबसे पहले बिना कुछ किए हम सबकी वैल्यू निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम ए बी निकाल, पहले हम ए डैश निकाल लेते हैं, ठीक है, ए डैश निकाल लेते हैं। तो ए डैश निकालेंगे, हमें पता होता है कि पंक्तियों को स्तंभों में, स्तंभों को पंक्तियों में बदल देने पर, यानी लो रो को कॉलन में और कॉलन को रो में बदल देने पर ट्रांसपोर्ट Matrices कहलाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा आपका, जब इसको हम चेंज करेंगे तो वन थ्री और टू हो जाएंगे, ए डैश इक्वल टू, और बी डैश इक्वल टू क्या हो जाएंगे, B dash equal to basically हो जाएंगे वन टू और थर्ड, इस तरीके से हो जाएंगे। तो ए मिल गया, बी मिल गया। अब इसके बाद ए बी निकाल के और हमें डैश निकालना है, ठीक है, ए बी निकाल के हमें डैश निकालना है। तो देखिएगा मैं ए बी सबसे पहले निकाल लेता हूँ, ए बी निकाल लेता हूँ, कैसे निकलेगा, तो ए की ए की वैल्यू क्या है वन थ्री टू है, इस तरह से ए हो गया, और बी की वैल्यू क्या है वन टू और थ्री हो गया, इस तरह से दिया गया है। अब बेसिकली हम क्या करेंगे यहाँ पर, देखिए इसको हल करने के लिए सबसे पहले हम इस तरह से करते हैं। देखिए पंक्ति, यहाँ पर देखिए पंक्ति स्तंभ, तो भैया देखो इसमें किस क्रम का है पहले हमको दिख रहा है, तो पहले देख लेते हैं किस क्रम का है, तीन बाई एक क्रम का है, ये वन बाई तीन क्रम का है। हमने कहा हमने कहा ये भैया देखिए दोनों ये वाले बराबर होने चाहिए, तो बराबर है कि नहीं, बराबर है कि नहीं, आपको दिख रहा है कि नहीं। तो इस तरह से देखिए बराबर है ना, तो मल्टीप्लिकेशन होगी। तो यहाँ पर देखिएगा मल्टीप्लिकेशन कैसे होगी, एक का एक के साथ करेंगे तो वन हो जाएगा, फिर इसके साथ करेंगे जब यहाँ पर देखिए जाएंगे एक के साथ एक हो जाएगा, फिर इसके बाद जब आपका यहाँ पर होगा, मैं इसको थोड़ा सा और देखता हूँ किस तरह से इसमें होने वाले हैं, बारह नंबर जो आपका क्वेश्चन है, जी हाँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब एक के साथ एक होगा यहाँ पर तो इस तरह से एक हो जाएगा। अब कोई एलिमेंट है तो जुड़ेंगे ही नहीं, जुड़ेंगे ही नहीं भाई। अब देखिए नेक्स्ट पर हम बढ़ते हैं, यहाँ पर मैं देख लेता हूँ आपके क्वेश्चन नंबर बारह दिए गए कि नहीं। जी हाँ, आपके बुक में तो मॉडिफाई करके उत्तर भी नहीं दिया है, चलिए कोई बात नहीं, हम करते हैं। यहाँ पर एक के साथ एक कर लिया, फिर तीन के साथ जब दो का करेंगे तो हम किस में लिखेंगे, यहाँ छः हो जाएगा, बेसिकली हमारा छः हो जाएगा। फिर इसके साथ जब करेंगे इसके साथ तीन दूना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। इस तरीके से देख सकते हैं हमारा ए बी का मान निकल जाता है, ए बी का मान निकल जाता है, हमें ए बी का निकला है, ए बी डैश का नहीं। अब हम ए बी डैश का निकालते हैं कितना होगा, ए बी का होल डैश यानी ट्रांसपोर्ट कर देंगे तो वन होगा, सिक्स होगा और सिक्स हो जाएगा। इस तरह से ए बी निकल गया। चलिए तो हम ए डैश और बी डैश का मल्टीप्लिकेशन करके देखते हैं, बी डैश कहा गया है, sorry guys, B dash A dash, इसमें यही तो अंतर होता है, बी डैश ए डैश में चेंज हो जाता है। जरूरी नहीं कि अगर ए बी बराबर बी ए हो, ठीक है ना, ए बी बराबर बी ए हो, कभी नहीं हो सकता, कभी कभी हो भी जाता है, तो इसका ध्यान रखना आपको। तो ए डैश बी डैश के साथ करेंगे तो बी डैश की वैल्यू हम रखते हैं वन टू थ्री होगा, बी डैश और ए डैश की हमारी वन थ्री टू है। तो इसके साथ जब करेंगे देखिए क्या आएगा आपका, एक का साथ करेंगे तो हमारा एक आएगा, फिर इसके साथ करेंगे तीन दूना हमारा अच्छा आएगा, फिर करेंगे तो इसका भी अच्छा आएगा। तो बेसिकली आपका जो यही है, अब देखिए इसको तो उस वाले भी क्रम में बदल के लिख सकते थे, ठीक है ना, तो ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह के हो गया आपका। तो हमें पता चल गया कि ए बी का whole dash is equal to B का dash is equal to A का डैश प्रूव्ड, प्रूव्ड हो गया आपका ये। बस कुछ करना नहीं था, बस बेसिकली सा कॉन्सेप्ट था, इसको क्लियर करना था। क्वेश्चन नंबर बारह आपने इस तरीके से देख लिया। चलिएगा अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी तरीके से प्यारा क्वेश्चन ही रहेगा, डरने की कोई बात नहीं है, हम यहाँ सबको सिखा देंगे। और चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ चलते हैं, जो आपके इस तरह स्क्रीन पर अभी मैं लिख, लिख देता हूँ। ये बेसिकली आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह जो आपका है वो देखिए ये दिया गया है, थोड़ा सा इसमें मॉडिफाई आप, मतलब मॉडिफाई नहीं करना, आपको समझना होगा। देखिए क्या दिया गया, बेसिकली आपको दिए गए हैं given two matrices A is equal to A के कार्ड, यहाँ पर थीटे दिए गए हैं, थीटे दिए गए हैं और बोला जा रहा है कि यहाँ पर है कॉस थीटा, यहाँ पे है साइन थीटा, यहाँ पे है माइनस साइन थीटा और यहाँ पे हमें दिया गया है कॉस थीटा। इस तरह से दिए गए हैं और कह रहा है देन प्रूफ दैट, कह रहा है then proof that, then proof that यानी सिद्ध कर दीजिए। क्या सिद्ध कर दीजिए, A theta into A beta is equal to A theta plus beta. यही गाइस आपको प्रूफ करना था, बिल्कुल यही करना था। अब आपको कुछ ज़्यादा इसमें करने की जरूरत नहीं। तो यहाँ पर क्या कहने का मतलब है इसको समझिएगा थोड़ा सा, तभी आपको समझाएं। देखिए ए थीटा की वैल्यू दी गई है, यानी अगर यहाँ थीटा है तो यहाँ थीटा, अगर यहाँ बीटा है तो अंदर भी बीटा। तो यानी अगर हम A beta is equal to लिखें, A beta is equal to यहाँ पर मैं लिख दूँ तो गाइस यहाँ पर अगर मैं A beta is equal to लिखूँ तो यहाँ पर कॉस बीटा हो जाएगा और यहाँ पर माइनस साइन बीटा हो जाएगा और यहाँ पे हमारा बेसिकली क्या हो जाएगा साइन बीटा और यहाँ पे कॉस बीटा हो जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर क्या होने वाला है। तो बेसिकली यही चीज़ हमें देखने को मिलेगी और कुछ यहाँ पर नहीं मिलने वाले। तो ए बीटा हो गया। अब क्या कह रहा है कि इसका मल्टीप्लाई कर दो। और एक चीज़ मैं यहाँ पर कन्फर्म करना चाहता हूँ, साथ में ये भी रख करके उन्हें देख लेते हैं। यानी ए है बीटा की जगह हम रख दें थीटा प्लस बीटा, तो हम रख देंगे तो हमें बेसिकली क्या मिलेगा, हमें मिलेगा कॉस थीटा प्लस बीटा मिलेगा, ये मिलेगा minus sine theta plus beta मिलेगा इस तरीके से, और यहाँ पे मिलेगा साइन थीटा प्लस बीटा मिलेगा और यहाँ पे कॉस थीटा प्लस बीटा मिलेगा। बिल्कुल यही मिलने वाला है। अब आपको ज़्यादा यहाँ कुछ करने की ज़रूरत वगैरह नहीं है, तो इतना मिल गया तो अब आपको सिर्फ मल्टीप्लाई करके प्रूफ दिखा देना, आपका हो जाएगा। तो हमने क्या लिखा था, A theta, A theta into A beta Is equal to A theta की वैल्यू कितनी दी गई थी उसको लिख लेते हैं। यहाँ पे कॉस थीटा था, यहाँ पे माइनस साइन थीटा था, यहाँ पे आपका बेसिकली था साइन थीटा, यहाँ पे था आपका कॉस थीटा, इस तरीके से। और मल्टीप्लिकेशन बाई जब करेंगे ए बीटा के साथ करेंगे तो देखिए आपका क्या था, यहाँ पे कॉस बीटा हो जाएगा, यहाँ पे आपका साइन बीटा होगा, यहाँ पे माइनस साइन बीटा और यहाँ पे कॉस बीटा हो जाएगा। बेसिकली आपको यही करना था, तो इतना हमने बेसिकली अब कर चुके हैं। अब इसके बाद हमें नेक्स्ट ऑप्शन पे क्या करना है, तो इतना करने के बाद आपको सिर्फ मल्टीप्लिकेशन करना है। तो मैं इधर थोड़ा सा साइड में लिखूंगा क्योंकि भाई मल्टीप्लिकेशन इसका थोड़ा बड़ा होने वाला है, ठीक है ना। तो देखो कॉस कॉस थीटा और कॉस बीटा के साथ करेंगे तो हम होगा तो नहीं मल्टीप्लाई इस पार वगैरह में, तो सिर्फ लिखे जाएंगे यहाँ पर, ऐसे लिखे जाएंगे cos theta into cos beta, ये आपका बेसिकली हो जाएगा। इसके बाद आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से जब देखिए कॉस बीटा फिर इसके साथ करेंगे तो minus sine theta into sine beta, यही आपको मिलेगा। फिर इसके बाद इसके साथ इसका जब मल्टीप्लाई करेंगे देख सकते हैं तो आपका क्या होगा, इसके साथ इसका minus sine theta minus sine theta into into क्या हो जाएगा यहाँ पर कॉस बीटा, कॉस बीटा हो जाएगा। फिर इसके साथ जब इसका करेंगे, देखिए इसके साथ इसके कर दिए और इसके साथ इसका करेंगे तो बेसिकली होगा क्या, minus sine beta cos theta, यही आपका साइन बीटा और इंटू इंटू यहाँ पर लगा है कॉस थीटा, ठीक है ना। फिर इसके साथ इसका जब मल्टीप्लाई करेंगे देखिएगा इसके साथ इस वाले को उठाएंगे इसके साथ तो आपका बेसिकली हो जाएगा cos theta into sine beta plus sine B sine theta into cos beta, इस तरीके से। और यहाँ जब करेंगे तो आपका बेसिकली क्या हो जाएगा, minus sine theta into sine beta plus इसके साथ करेंगे तो क्या हो जाएगा cos theta into cos beta. तो यहाँ पर ये आप ब्रैकेट लगा देते हैं, ये आव्यूह का चिन्ह, और यहाँ पर इसको आप करेंगे बस सिंपली सा सॉल्व। अब हम देख सकते हैं यहाँ पर किसका फार्मूला दिख रहा है, ये हमें कॉस ए प्लस बी का दिख रहा है, यानी cos A cos B minus sine A sine B. तो ये फार्मूला होता है कॉस ए प्लस बी यानी थीटा प्लस बीटा का हमें दिख रहा है। ये वाला देखिए इसमें से हम माइनस कॉमन करके यहाँ माइनस रख लें तो हमें फार्मूला किसका दिखेगा, साइन ए कॉस बी फिर कॉस ए साइन बी, यानी साइन ए प्लस बी का दिख रहा है। तो माइनस तो हमने कॉमन कर लिया, साइन थीटा प्लस बीटा हो जाएगा इस तरीके से। फिर जब इसके साथ देखिए हम करेंगे, देखिए ये किस तरह फार्मूला दिख रहा है, किसका दिख रहा है, या इसको ऐसे पढ़ें sine A cos B cos A sine B, इसको मैंने आगे पीछे लिख सकते हैं। तो sine A cos B cos A sine B, ये हमें फार्मूला दिख रहा है किसका, साइन ए प्लस बी यानी थीटा प्लस बीटा का दिख रहा है। फिर इसके बाद जब हम इसका वाला करेंगे तो किसका हमें बेसिकली दिखेगा, इसी तरीके से उसका भी दिखेगा, किसका देखिए cos A cos B minus sine A sine B यानी कॉस थीटा प्लस बीटा का आपको यहाँ पे दिखने वाला है। तो आप ये चीज़ें देख सकते हैं और ये भी चीज़ें देख सकते हैं। तो देखिएगा दोनों बराबर आई हैं तो हम लिख सकते हैं A theta is equal to A beta is equal to A theta plus beta प्रूव्ड, प्रूव्ड लिख देंगे और आपका आंसर यहीं पर हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर तेरह तक हम देखिए, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर जो आपका फोर्टीन है कुछ इस तरीके का है और मैं इसको देने वाला हूँ आपको होमवर्क, बहुत छोटा सा और प्यारा सा। नहीं, मैं इस क्वेश्चन को बताऊंगा, इसका नेक्स्ट क्वेश्चन में दूंगा पंद्रह वाला, क्योंकि ये छोटा है तो हल करने में थोड़ी आसानी होगी यहाँ पर, और बड़ा वाला करने में थोड़ा ज़्यादा मल्टीप्लिकेशन करने होंगे, ठीक है ना। तो छोटा वाला इस मैं आपको बता देता हूँ क्या है। चार दिया गया है और तीन दिया गया है, टू है और फाइव दिया गया है, इतना दिया गया है और कहा जा रहा है प्रूफ दैट कीजिए, यानी सिद्ध कर दीजिए, प्रूफ दैट कीजिए आप A square minus nine A plus fourteen I is equal to zero, और दिया गया है वेयर, वेयर जहाँ पर आई जो है two cross two, two cross two matrix, यानी ये चीज़ें दी गई हैं। तो बेसिकली आपको क्या करना है, सबसे पहले बिना कुछ सोचे समझे हमें ए स्क्वायर को फाइंड कर लेना है। तो मैं ए स्क्वायर को फाइंड कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं ये मेरा स्केच अभी काम नहीं कर रहा तो मैं दूसरा स्केच ले लेता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं ए स्क्वायर इस तरह का है, तो मैं वैल्यू रख लेता हूँ ए का, तो चार तीन टू फाइव हो जाएंगे और यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन इसी से होगा, चार तीन और दो पाँच, इस तरीके से बेसिकली। और यहाँ पे जब करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार और चार के साथ करेंगे सोलह हो जाएगा, प्लस छः हो जाएगा। फिर इसके साथ जब करेंगे तो चार दूना आपका आठ हो जाएगा, पाँच दूना आपका दस हो जाएगा। फिर इसके साथ करेंगे तो चार तीन आपका बारह हो जाएगा, प्लस पंद्रह हो जाएंगे। इसके साथ करेंगे सिक्स हो जाएगा, प्लस पच्चीस हो जाएंगे, ठीक है ना। तो तीन दो यहाँ पर करेंगे तीन दूना छः, पाँच पच्चीस पच्चीस। तो बस अब इसके बाद क्या करना है, ए बी के साथ आपको करने के बाद आपको यहाँ करना है सोलह और छः कितने हो जाएंगे आपके बाईस हो जाएंगे, दस और आठ अट्ठारह हो जाएंगे, पंद्रह और बारह हो जाएंगे आपके सत्ताईस, और यहाँ पे पच्चीस और छः पाँच ग्यारह यानी थर्टी वन हो जाएंगे। बेसिकली देखिए हमारा ए स्क्वायर आ चुका है। तो मैं अब सबकी वैल्यू यहाँ पर बस लिख लेता हूँ। देखिए सब कुछ की वैल्यू मुझे मिल चुकी है, बस लिखना है ना, तो लिख लेता हूँ मैं। क्या दिया गया था, A square minus nine A plus fourteen I, जो कि हमने लेफ्ट हैंड साइड ले रखा है, ठीक है ना। तो इतने की जगह पर मैं रखूँगा, पहले तो ए स्क्वायर का मान रखूँगा, तो क्या हो जाएगा हमारा बाईस सत्ताईस अट्ठारह थर्टी वन, ये हमारा बेसिकली हो जाएगा ए स्क्वायर का मान माइनस नाइन ए के साथ गुणा। तो ए हमारा क्या था चार तीन दो पाँच, ए हो जाएगा। फिर क्या था प्लस चौदह और आई, आई दो बाई दो क्रम का यानी वन जीरो और जीरो वन इतना लेना है। तो बेसिकली इसके बाद ये तो ऐसे ही पड़ा रहेगा बाईस और सत्ताईस अठारह और ये इकतीस, ठीक है। इसी तरीके से माइनस चिन्ह लगा रहने दीजिए और नौ को अंदर भेज दीजिए, तो नौ चौक आपका हो जाएगा बेसिकली छत्तीस हो जाएगा। फिर यहाँ पे हो गया नौ त्रिक सत्ताईस हो जाएगा आपका, फिर नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा और नौ पचे पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। इतना हो जाने के बाद प्लस चौदह का भी मल्टीप्लाई साथ में ले लेते हैं, तो देखिए चौदह जीरो और जीरो फोर्टीन हो जाएगा। और एक बात मैं क्वेश्चन करना चाहूँगा, आप यहाँ पर हमें बताइए ये कौन सा क्रम, ये कौन सा आव्यूह है। जी हाँ, आपके लिए होमवर्क है कि हमें ये बताइए कि कौन सा ये आव्यूह, किस आव्यूह का नाम इस ऐसा दिखने पर होता है, ठीक है ना। तो इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है, बेसिकली ज़्यादा कुछ नहीं करने हैं, जोड़ देने हैं। देखिए चौदह और बाईस को जोड़ेंगे तो छत्तीस जाएंगे, दो और चार छः, दो और एक तीन हो जाएंगे। तो छत्तीस में से छत्तीस जाएगा तो आपका मिलेगा कितना, जीरो मिलेगा। सत्ताईस में से सत्ताईस जाएगा तो जीरो, और यहाँ जीरो है तो कोई बात नहीं, जीरो। फिर अठारह में से अठारह जाएगा तो आपका जीरो ही आएगा, देख सकते हैं अठारह में जीरो। फिर इकतीस में से इकतीस और चौदह कितना हो जाएगा आपका, तीन एक चार पाँच, और यहाँ पे पाँच हो जाएंगे बेसिकली, पैंतालीस में पैंतालीस जीरो हो जाएंगे। तो यहाँ पे बेसिकली आपका जीरो आ गया जो कि जीरो के बराबर था ही। और यहाँ पे हमारा जो कि राइट हैंड साइड आया है, राइट हैंड साइड आया है, और यहाँ पे हमारा क्या है, प्रूव्ड भी हो चुका है। जी हाँ, जो हमें प्रूव करना था वो भी हो चुका है। बिल्कुल आसान तरीका था, कुछ करना ज़्यादा नहीं था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन इस तरीके की आपने देखा। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो कि इसी तरीके का काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, वो आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है। आप करके हमें व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं। तो बेसिकली पंद्रह नंबर में आपको क्वेश्चन दे देता हूँ। यहाँ पर क्वेश्चन ए बराबर दिया गया है, यहाँ पर ए इज इक्वल टू क्या दिया गया उसको लिखिएगा। ए इज इक्वल टू दिया गया वन दिया गया, माइनस टू दिया गया है, थ्री दिया गया है, टू थ्री माइनस वन दिया गया है, माइनस थ्री वन और टू दिया गया है। ये बेसिकली ये टू आपका है। इतनी चीज़ें दी गई हैं और कह रहा है कि हमें ज्ञात कीजिए A square minus three A plus nine I is equal to कितना होगा। मान निकालना है बेसिकली आपका। और जो आई आपका है, I is equal to three three का मतलब तीन क्रॉस तीन का इकाई आव्यूह है, यूनिटी आव्यूह है यहाँ पर। तो आपको यही करने हैं। और मैं इसको आंसर देख लेता हूँ, आपके बुक में दिया गया है कि नहीं, पंद्रह नंबर का आंसर। जी हाँ, पंद्रह नंबर का आंसर इन्होंने दे रखा है, तो मैं आंसर दे देता हूँ, आप आंसर मैच कर लीजिएगा। इसका बेसिकली जो आंसर आएगा आपके बुक में जो दिया गया है, माइनस सिक्स वन और टू दिए गए हैं, और five four four minus two eight और माइनस थ्री ये दिया गया बेसिकली इसका आंसर है। तो आप इसको हल कीजिएगा और मैच कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके लिए होमवर्क रहे। अब मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह तो हो गए, अब मैं बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन भी इसी तरीके काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं। और मैं चलता हूँ क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ क्या कहा गया यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर जो आपका सिक्सटीन है, क्वेश्चन नंबर आपका जो सिक्सटीन है, इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है। देखिए F X, F X equal to फलन टाइप का दिया गया है यहाँ पर, x square minus five x plus six इतना दिया गया है। तो कह रहा है कि F A is equal to कितना होगा, इतना देने के बाद ये करें, और जहां पर दिया गया where वेयर या कहिए इफ, वेयर या इफ कह लीजिए, यदि दिया गया है ए इज इक्वल टू एक आव्यूह दिया गया है two zero one two one third और one minus one zero. Basically आपको ए इज इक्वल टू इतना दिया गया है, तो बेसिकली आप कैसे करेंगे, यक्स में दिया लेकिन ए में, यानी कहने में अगर यहाँ यक्स है तो फलन टाइप में सभी यक्स होते हैं। अगर मैं यहाँ पर एफ ए कर दूँ तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे, A square minus five x minus five A minus five A plus six हो जाएगा। यही बेसिकली आपको दिखेगा अगर ए यहाँ पर कर देंगे तो इतनी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले बिना कुछ किए आप ए स्क्वायर निकाल लीजिए, फिर घटाकर आप यहाँ पर लिख सकते हैं, आप यहाँ पर घटाकर लिख सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन मैं यहाँ पर एक चीज़ और बता दूं, इस क्वेश्चन में थोड़ी सी एरर है, मेरे को जो लगता है थोड़ी सी एरर है, और इस क्वेश्चन का जो आंसर है सोलह नंबर का, शायद मैंने इस पर एक दो बार देखा था और ये क्वेश्चन आ नहीं रहे थे, ठीक है ना। और क्यों नहीं आ रहे थे मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, मैं उसको अभी देख लेता हूँ कि वो आपका जो सोलह नंबर क्वेश्चन है, जी हाँ सोलह नंबर क्वेश्चन है, बिल्कुल सोलह नंबर क्वेश्चन के पास चलते हैं। आ, आपका आंसर जो मिल रहा था मैं बुक से मैच कर लूँ तब आपको इस क्वेश्चन को बारे में बताता हूँ आपका। हाँ ये जो आपका जो क्वेश्चन है ना, ये आपको मैच यहाँ पर नहीं करेंगे। जी हाँ, जो आपका क्वेश्चन है वो नहीं, देखिए यहाँ पर क्या होगा, जहाँ तक मेरी उम्मीद है कि यहाँ पर एक आई भी लगाना होगा, यहाँ पर आई भी लगाना होगा, तभी आपको यहाँ पर यहाँ पर आंसर देखने को मिला, बट यहाँ पर आंसर नहीं मिला है। शायद यहाँ पर सिर्फ आपको सिर्फ यहाँ पर आपको इतना ही करना हो, ठीक है ना। यहाँ पर इस छह को आप हटा दीजिए, इस छह को आप हटा दीजिए, क्योंकि छह लगाने पर भाई आएगा नहीं, क्योंकि आव्यूह है, आव्यूह में हमेशा इस तरह का बनना चाहिए, लेकिन सिक्स लगाने से कुछ नहीं बन सकता ना। सिक्स लगाने से आप एक बार प्रैक्टिस कीजिए, कुछ बनेगा? बिल्कुल नहीं बन सकता भाई। तो इस तरह से सिक्स पर तो नहीं होगा जहाँ तक मेरी है। और यहाँ पर मुझे करना सिर्फ इतने की वैल्यू निकालनी, तो मैं चलिए इतने की ही निकाल के दिखाता हूँ आपको। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले बिना कुछ समझे ए स्क्वायर निकाल लेने हैं। ए स्क्वायर इज इक्वल टू होता है ए गुणे ए, और हम ए की मान रख लेते हैं। ए की जो वैल्यू दी गई है two zero one two one third one minus one और जीरो, ए इज इक्वल टू इतना दिया गया है। फिर ए बराबर यही से करना है, तो two zero one two one third one minus one और ए जीरो, इस तरीके से हमें करना है। तो बेसिकली करना है मल्टीप्लिकेशन, तो चलिए हम कर लेते हैं फटाफट से बिना कुछ देरी किए, बिना किस देरी किए। तो दो में दो जाएगा तो आपका बेसिकली क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, इसका इसमें से आएगा तो प्लस आपका जीरो हो जाएगा, एक एक का आपका एक हो जाएगा। फिर यहाँ से करेंगे तो आपका चार हो जाएगा, प्लस दो हो जाएगा, प्लस तीन हो जाएगा। तो देखिए मेरी पता है भाई, मैं प्रैक्टिस फटाफट कर रहा हूँ। अब इसको देखिए मुझे लिखना है दो होगा माइनस दो होगा और प्लस जीरो हो जाएगा। फिर इसके साथ जब करूँगा तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा, प्लस जीरो हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। फिर इसके साथ करूँगा तो दो हो जाएगा जीरो और एक में एक का करेंगे तो प्लस वन, तीन एक का तीन माइनस तीन हो जाएगा आपका। फिर इसके साथ जब यहाँ पर करूँगा तो आपका एक के साथ जब जीरो करूँगा तो जीरो हो जाएगा, इसके साथ करूँगा तो माइनस वन हो जाएगा और यहाँ पे करूँगा तो प्लस जीरो या माइनस जीरो सब जीरो हो जाएंगे। फिर इसके साथ देखिए जब मैं करने चलूँगा तो दो यहाँ पर आ जाएंगे बेसिकली, और फिर यहाँ पर तीन के साथ करेंगे तो प्लस जीरो हो जाएंगे, फिर इसके साथ करेंगे तो भी जीरो आएगा, इसके साथ मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आपका टू आएगा, फिर एक के साथ करेंगे तो प्लस आपका थ्री आएगा, प्लस जीरो आ जाएंगे, इसके साथ मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो वन आ जाएगा, फिर इसके साथ करेंगे तो माइनस थर्ड आ जाएगा, प्लस जीरो आ जाएंगे। तो इतने बेसिकली है। और ये स्क्वायर को हमें यहाँ पर घटाना, मतलब अब इसको सिर्फ जोड़ने हैं, एडिंग करनी है, तो कर लेते हैं फटाफट। चार और एक हो जाएगा पाँच, चार दो छः तीन, चार दो छः और छः तीन नौ हो जाएगा, यहाँ पे करेंगे तो जीरो हो जाएगा, फिर यहाँ पे माइनस वन माइनस टू, यहाँ पर करेंगे तो माइनस वन, फिर यहाँ पे टू, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे माइनस टू, कुछ इस तरीके का हमें देखने को मिलता है ए स्क्वायर की वैल्यू। जी हाँ, ए स्क्वायर की वैल्यू थी। अब देखिए हमें क्या करना है, लेकिन हमें करना है A square minus five A की सिर्फ हम वैल्यू ज्ञात करते हैं। तो देखिएगा ए स्क्वायर की हम वैल्यू है तो यहाँ पर लिख लेते हैं ए स्क्वायर की वैल्यू। देखिएगा पाँच माइनस वन और यहाँ पे टू हो जाएंगे, नाइन माइनस टू और फाइव, जीरो माइनस वन और माइनस टू, इस तरीके से माइनस फाइव। अब देखिए जो फाइव है ना, मैं यहाँ पर सोच रहा हूँ ना लिखूँ, सीधे ए में मल्टीप्लाई करते हुए लिखूँ, ठीक है ना, क्योंकि भाई यहाँ पर लिखने में थोड़ा टाइम लगेगा और स्पेस थोड़ा कम इसी पेज में मैं सोचता हूँ हो जाए, क्योंकि भाई पेपर बचाना बहुत जरूरी है, क्योंकि पेपर बचाएंगे तो भाई पेड़ बचेंगे, पेड़ बचाएंगे तो वायु प्रदूषण कम होगा, पानी एयर पोल्यूशन। तो देखिए पाँच का मल्टीप्लाई जब इसमें करेंगे तो आपका दस हो जाएगा, फिर इसमें जीरो हो जाएगा, फिर इसमें पाँच हो जाएगा, फिर यहाँ पे दस हो जाएगा, फिर यहाँ पे आपका बेसिकली पाँच हो जाएगा, और यहाँ पे पंद्रह हो जाएंगे, और यहाँ पे पाँच हो जाएंगे, यहाँ पे माइनस पाँच हो जाएंगे, और यहाँ पे जीरो हो जाएंगे, इस तरीके से। अब देखिए जब यहाँ से हम मल्टीप्लाई पाँच नहीं है, यहाँ पर माइनस सिर्फ मैं कर रहा हूँ, तो यहाँ पे जब करेंगे तो पाँच में से पाँच जाएगा तो आपका माइनस पाँच बेसिकली आपका बचेगा। मैं यहाँ पर आपका देख लेता हूँ माइनस पाँच, जी हाँ बिल्कुल सही है। फिर यहाँ से जब घटाएंगे तो माइनस वन, और यहाँ से जब घटाएंगे तो आपका माइनस थर्ड आपको देखने को मिलेंगे। फिर यहाँ से जब करते हैं नौ, नौ में से, और हाँ मैं बता दूं जो छः हमने लगाया तो उसको लगा ले भाई, अगर कोई कह दिया तो <laughs> क्या कहोगे, तो इसलिए छः लगा लो भाई, जो भी आएगा आपका आंसर। यहाँ छः इस तरह लिख लो, क्या मांग रहा है, लेकिन होगा नहीं भाई यहाँ पर मल्टीप्लाई, क्योंकि आप भी क्रम में होगा तभी, इसलिए आइडेंटिटी यहाँ पर एक दी जाती है, ठीक है ना। नौ में से दस जाएगा तो आपका बेसिकली माइनस वन आएगा, दो में से पाँच जाएगा तो माइनस सात हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा माइनस सात हो जाएगा यहाँ पर, और इसका कितना आएगा पाँच है, और यहाँ आपका ये पाँच तो नहीं है, यहाँ पर पंद्रह माइनस पंद्रह प्लस पाँच तो आपका माइनस टेन आएगा। फिर जीरो में से यहाँ तो आपका माइनस पाँच, यहाँ पे आपका माइनस है लेकिन यहाँ माइनस है लेकिन ये प्लस होगा, यहाँ आपका बेसिकली कितना होगा चार बचेगा, यहाँ पे आपको चार बचेंगे, यहाँ दो माइनस दो ही बस यही बचेगा, और आपका प्लस छः यही लगा लो भाई, और आंसर यही हो जाता है, ठीक है ना। और यहाँ बता दूँ ये छः देखिए ऐसे नहीं होता है ना, क्योंकि यहाँ पर एक आइडेंटिटी होनी चाहिए तभी यहाँ पर कुछ हो सकता है भाई। छः में छः और आव्यूह से क्या संबंध है, आप भी तो भैया इस क्रम का होता है ना, इसीलिए यहाँ पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हो गए, तो चलिएगा हम क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन और बता देते हैं। अब देखिए हम क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ चलते हैं। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर सत्रह भी आपको इसी तरीके का है कुछ, उसको भी हम बताने की कोशिश करेंगे। फिर आपको हम कुछ होमवर्क भी ये क्वेश्चन में दे देंगे, क्योंकि क्वेश्चन अठारह जो होगा वो आप क्वेश्चन नंबर जो आपका सत्रह पूरी अट्ठारह होगा वो पूरी तरीके से होमवर्क रहेगा। तो इस क्वेश्चन को क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लीजिएगा। कह रहा है कि दिखाइए समीकरण, क्या कह रहा है, दिखाएं समीकरण, दिखाएं आप कि समीकरण A square minus five A plus seven I is equal to zero है, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो का हल, हल होगा, का हल हो, का हल ए होगा, ए होगा कब होगा, यदि, यदि क्या दिया गया है, ए इज इक्वल टू दिया गया है तीन वन माइनस वन टू। यानी कहने का मतलब भैया देखिए प्रश्न कैसे घुमा दिया, आपको कान के मतलब पता भी नहीं चला आपको कैसे भटका दिया। तो देखिए मैं बताऊं, इसको ऐसे भी तो लिख सकता था, यदि ये बराबर इतना तो दिखा दीजिए इतना। तो भैया देखो घुमाने का प्रश्न है, तो यहाँ पर कुछ भी किया जा सकता है। और ये क्वेश्चन मैं बता दूं कि यूपी उन्नीस सौ पंचानवे बहुत पहले आया था, लेकिन आया था, ठीक है ना, अब नहीं आने वाला है, हाल आ सकता है, कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि भाई ये दो नंबर में आता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको जो ये बेसिकली सा करना है, यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप कि सबसे पहले आप ए स्क्वायर लिख लीजिए, फिर इतने बराबर आपको जीरो ही तो लाना है, तो हम ए स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, ए गुणे ए लिख सकते हैं। तो अब देखिए ए का मान हम रख लेते हैं, क्या है, तीन है, वन है, माइनस वन है और टू है, इस तरह से। फिर हम यहाँ पर रखते हैं ए का तीन वन माइनस वन और ए टू है, और यहाँ पे जब कर लेंगे तो मल्टीप्लिकेशन क्या हो जाएगा, तीन में तीन का करेंगे तो नाइन हो जाएगा, यहाँ पर तीन का तीन नाइन हो जाएंगे, और इसमें कर देंगे माइनस वन हो जाएंगे, फिर इसके साथ करेंगे तो माइनस तीन हो जाएंगे और यहाँ पे माइनस टू हो जाएंगे, फिर इसके साथ करेंगे तो तीन हो जाएंगे प्लस दो हो जाएंगे, और यहाँ पे करेंगे तो माइनस वन हो जाएंगे प्लस चार हो जाएंगे, इस तरीके से। और यहाँ पे हो जाएंगे नौ में से एक जाएगा तो आठ बचेगा, तीन में से दो जाएगा माइनस पाँच, तीन और दो पाँच, और यहाँ पे तीन बेसिकली हमें बचेंगे, देख सकते हैं, बस यही इतना बचने वाले हैं और कुछ आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगे गाइस। तो इतना हो गया आपको ए का मान। तो अब हम बेसिकली सा क्या करेंगे, हम इसके लेफ्ट हैंड साइड को लेकर चलेंगे और हम जीरो ला दिए तो कहेंगे भाई प्रूफ हो गया। तो हम देखिए लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलें, लेफ्ट हैंड साइड क्या था, A square minus five A plus seven I is equal to zero, मतलब जीरो नहीं लिख चलेंगे, इतना करना था। तो ए स्क्वायर की मान हम रख लेते हैं, क्या था, आठ था, पाँच था, माइनस पाँच और थर्ड है माइनस पाँच और ए के साथ, ए क्या था, तीन था, एक था और इसके बाद क्या था, माइनस एक था, टू था। इतना करने के बाद प्लस सेवन था, आइडेंटिटी था, जो कि आइडेंटिटी हमारा है वो टू क्रॉस टू कराएगा, क्योंकि सब टू क्रॉस टू है, तो वन जीरो और जीरो वन बेसिकली यहाँ पे हो जाएगा। तो अब देखिए इसके बाद क्या होगा, यहाँ से आठ हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, माइनस पाँच और थर्ड माइनस, जो कि यहाँ पर जब लगेगा आपका, तो यहाँ पर बेसिकली अब क्या हो जाएगा, पाँच का मल्टीप्लाई तो माइनस आपका यहाँ पर माइनस नहीं, माइनस तो मैंने बाहर ही रखा है, तो पंद्रह ही रखिए और यहाँ पे पाँच हो जाएगा, यहाँ पे माइनस पाँच हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका दस हो जाएगा, इस तरीके से। और यहाँ प्लस और इसको अंदर कर लेंगे तो सेवन जीरो और जीरो सेवन। अब हमें बताइएगा ये किस तरह का आव्यूह है, इसका नाम क्या आता है, ठीक है ना। तो चलिएगा मैं इसको अभी आपको बता देता हूँ। यहाँ पर और यहाँ पर देखिएगा आप क्या करते हैं हम यहाँ पर देखिएगा आठ और सात पंद्रह पॉजिटिव में, और यहाँ से जब चला जाएगा माइनस निगेटिव में तो क्या हो जाएगा हमारा जीरो आ जाएगा। फिर देखिएगा पाँच प्लस में पाँच माइनस में तो फिर जीरो आ जाएगा। फिर माइनस पाँच है, ये माइनस अंदर जाकर प्लस पाँच करेगा, माइनस प्लस प्लस पाँच जीरो हो जाएगा। फिर देखिए तीन है और सात है प्लस में है तो जुड़ जाएंगे दस होंगे, लेकिन यहाँ माइनस दस है तो फिर से जीरो होगा इस तरीके से। और पूरा रिजल्ट में हमें क्या मिलेगा जीरो, और हमारा यही होगा right hand side, right hand side हो जाएगा यही हमारा बेसिकली, और इस तरह के हमारा प्रूव्ड हो जाएगा, इस तरह का हमारा प्रूव्ड जाएगा। अब हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और हमें बता दूं कि क्वेश्चन नंबर अठारह जो है, जी हाँ क्वेश्चन नंबर अठारह आपने बिल्कुल सही सुना, क्वेश्चन नंबर जो अठारह है ना वो आपके लिए होमवर्क रहेगा। आप होमवर्क कीजिए और हमें व्हाट्सएप पे भेजिए, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर अठारह बेहतरीन क्वेश्चन है जो कि आपको करके होमवर्क ही भेजने हैं, जो अभी तक वीडियो देखेंगे। तो दिया क्या है, यफ यदि यानी इफ ए बराबर, ए बराबर एक मैट्रिसेस दिया गया है, क्या दिया गया वन वन थर्ड, और दिया गया है three two one four three five, A is equal to इतना दिया गया और बी इज इक्वल टू भी दिया गया है, क्या दिया गया one two zero zero one two और टू जीरो वन। बेसिकली ये चीज़ें दो चीज़ें हमको दी गई हैं और पहले स्टेप में हमको क्या ज्ञात करना है, ध्यान दीजिएगा। पहले स्टेप में हमें फाइंड दैट करना है, ए प्लस बी का हमें डैश करना है, इज इक्वल टू बराबर होना चाहिए ए डैश प्लस बी के डैश। दूसरा जो हमारा होने वाला है क्या है, ए माइनस बी का whole dash is equal to A dash minus B dash, ये हमको प्रूव करना है। यानी कहने का मतलब given, given matrices A is equal to इतना, मतलब A value and B is equal to इतना दिया गया आपको। Basically find that first step A plus B का होल डैश यानी transpose matrix and A transpose matrix plus B transpose matrix. और सेकंड पॉइंट में दिया गया है मैट्रिसेस ए माइनस बी का transpose is equal to A transpose minus B transpose matrices. तो बेसिकली आपका ये क्वेश्चन रहा और आपका जो आंसर आएगा अगर बुक में दिया तो मैं आपको दे देता हूँ क्वेश्चन नंबर अठारह। जी हाँ, आपके बुक में इसका आंसर नहीं दिया गया इसलिए मैं आंसर इसका नहीं दे रहा हूँ और ये आपको करके व्हाट्सएप पे भेजने हैं। तो बस यहीं पर वीडियो एंड करते हैं। आई होप आपको ये पसंद आई, पसंद आई तो लाइक मारो और शेयर कर देना सभी के साथ, हर कमजोर स्टूडेंट को पहुँच जाना चाहिए। और नए हो तो यार सब्सक्राइब मारो क्योंकि सभी के पास पहुंच जाए। कोई डाउट्स या कोई सुझाव है इस वीडियो के रिलेटेड तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। और मैं मिलता हूं इसके नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट नंबर नाइन में कुछ, अ, पार्ट नंबर सात सेवन था, पार्ट नंबर एट में मैं मिलता हूं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।